सब्सक्राइब करिए जॉब इंडेक्स को ताकि आपको गॉर्मन जॉब्स के रिगार्डिंग रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें तो वेल्कम बैक दोस्तों इंडियन नेवी का ओफिशल नोटिफिकेशन आ गया है अगनिवीर के लिए यह पूरा का पूरा नोटिफिकेशन मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम लिंक में डाला हुआ है अगर आपने नहीं देखा तो आप उसको देख सकते हो देखो मैं आपको दिखा देता हूँ यह हमारा टेलिग्राम चैनल है जॉब इंडेक्स नाम से इसमें मैं पूरा नोटिफिकेशन डाल देता हूँ जैसे ही मेरे को कुछ भी ऑफिशल अपडेट मिलता है तो अगर आप रेगुलर अपडेट के लिए और कोई गवर्मन जॉब के लिए पीछे छूट रहे हो तो इस चैनल को जॉइन कर लो ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट ये लेटेस्ट इंफरमेशन कोई भी गवर्मन जॉब के रिगाडिंग मिलते रहे अब बात करते हैं इस नोटिफिकेशन की तो इसमें जो चीज डिसकस करी गई है वह हो है कि कितने लोगों को नेवी हायर करेगी इसमें अठाइसो वेकिंसी बताई गई है जिसमें से मैकसिमम वेकिंसी जिस्ट एक सेकंड मैं इसको कर देता हूँ तो अगर आप notification को अगर पढ़ोगे तो इसमें आपको 2800 vacancies बताई गई है जिसमें से 560 female candidates को लिया जाएगा और ये number में इनकी final जो INS चिलका है वहाँ जाने की भरती होगी ये SSR badge के लिए है यानि आपको secondary recruit के तरह Navy में भरती खरा जाएगा जिसमें आपके education qualification 10 plus 2 maths physics होनी चाहिए दोस्तों अगर आपको इस सारी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को like कर देना साथ ही साथ चैनल को subscribe कर देना इससे क्या होगा कि जिसको ये information चाहिए उसको YouTube और promote करेगा वीडियो को और उसके पास जाएगी अधरवाइस ऐसे ही पड़ी रहेगी अब जैसे कि मैं इस वीडियो में देख सकता हूँ कि age requirement जो इन्होंने बताई हुई है वह 1st November 99 से 2005 के बीच में जो भी born है वह दे सकते हैं इसके लिए और इसमें male female दोनों apply कर सकते हैं तो आपके doubt clear हो गई नेवी में जो अगनिवीर योजना में भरती हो रही है वह male और female दोनों के लिए हो रही है और दोनों apply कर सकते हैं terms of conditions क्या है आपको चार साल के रिक्रूट करा जाएगा जो अगनिवीर की योजना है उसके तरह इसमें आपको साल में 30 दिन की छुटी दी जाएगी pay benefits जो हैं जो मैंने already वीडियो बनाई हुई है लगभग आप 30,000 रोपे परमंत तक कमाऊगे ऐसी मैंने बहुत सारी अगनिवीर पर वीडियो इसी चैनल पर बनाई हुई है आप देख सकते हैं आपको कितनी salary मिलेगी इसमें ये कह रहे हैं लगभग 30,000 रोपे तक मिलेगी जिसमें आपको मिला कर सारे allowances लगभग 30,000 रोपे तक मिल जाएंगे फ में अगर मैं selection process में बात करूँ तो आपको जो percentage object करी गई है chemistry, physics, maths में वहों आपकी cutoff उसके base में आपको रखा जाएगा जो cutoff आएगी जो percentage की cutoff रखी जाएगी जितने applications आएगे जितनी उसमें vacancies होगी उसके हिसाब से उसकी cutoff decide गरी जाएगी physical standards की अगर मैं बात करूँ तो जो male candidates होंगे उनको 1.6 km, 6.5 मिनट में करना है और female को 8 मिनट में करना है फिर squads करने हैं, push-ups करने हैं सिर्फ male candidates को और women candidates को सिर्फ knee-ups करने हैं तो यह होगी आपकी physical candidate फिर medical जो होगा वो हो आपका कल्यानी में या आपका किसी भी naval hospital में medical standard होगा आपको उधर जाना पड़ेगा और pregnancy if any candidate found pregnant अगर आप course के दुरान कोई भी pregnant found करे जाते हैं तो आपको reject कर दिया जाएगा और आपको बाहर निकाल दिया जाएगा services से तो यह सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है बिलकुल जाते समय फोज में अ अब इसके बाद अगर डिसकस करें और चीज़ें तो इसमें और क्या है ग्लासेज और ट्रेनिंग के बारे में तो इसमें इतना कुछ नहीं है ट्रेनिंग आपकी नौंबर 2022 से शुरू हो जाएगी इनस चिलका में जिसको इन्होंने बताया हुआ है और उसके बाद अगर आपका call letter आएगा यह सब चीज़ें आपका admission के regarding हैं तो इसके लिए सबसे important जीज आप apply करना चाहते हैं तो आप क्या दिखें अगर आपको apply करना है तो आप online apply कर दीजे join indian navy की website में जाके 15 जुलाई को form release हो जाएंगे 15 से 22 जुलाई के बीच में तो 15 से 22 जुलाई के बीच में आप ये form भर सकते हैं आपको कोई भी इसकी query होगी कुछ होगी तो आप नीचे comment गर के हमसे पूछ सकते हैं यह पूरा का पूरा notification आ चुका है जिसका बहुत time से हमें इंतजार था तो आई होप यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना